हेलो एवरीवन, और आज मैं एक नई वीडियो के साथ आपके सामने आ चुका हूँ। मैं हूँ अभिषेक और आज हम बात करने वाले हैं उस टॉपिक के बारे में जिसको लेकर काफ़ी ज़्यादा परेशानियाँ हैं, काफ़ी ज़्यादा डाउट्स हैं। पिछले वीडियोज़ में काफ़ी क्वेरीज आई थी इस बात को लेकर कि मॉक टेस्ट में marks improve नहीं हो रहे हैं या फिर मॉक टेस्ट दिए देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, मॉक टेस्ट देने के फ़ायदे क्या हैं। तो आज हम इस पर बात करने वाले हैं। तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, काफ़ी ज़्यादा आपके लिए यूजफुल है, तो आप इसे लास्ट तक ज़रूर देखें। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि मॉक टेस्ट करना है या नहीं करना है, मॉक टेस्ट के फ़ायदे क्या हैं, मॉक टेस्ट के बाद क्या करना है, कब से मॉक देना है, ये सब। तो सबसे पहले हम बात करते हैं उन लोगों के लिए जो बिगिनर्स हैं। बिगिनर्स लोग जो कि अभी से स्टार्ट कर रहे हैं, जिनकी बेसिक नॉलेज बहुत ही लो है, मैं उनके लिए बोलने जा रहा हूँ कि आप अभी से मॉक मत दो। आप पहले खुद को एक महीने, बीस दिन, पच्चीस दिन का टाइम दो और एटलीस्ट पहले syllabus देखो, इंग्लिश की क्या syllabus है, मैथ्स के क्या syllabus है, जीके जीएस की क्या syllabus है, रीजनिंग कैसा है, और उसके बाद आप उन एक महीने में, पच्चीस दिन में आप एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट syllabus या फोर्टी परसेंट या थर्टी परसेंट syllabus को कंप्लीट करो। उसके बाद आपके अंदर एक सेल्फ कॉन्फिडेंस बूस्टअप होगा, तब जाकर आप कहीं सेक्शनल मौका मॉक टेस्ट या फिर जो जनरली ऑल मॉक टेस्ट आता है, मिक्स्ड मॉक टेस्ट, वो देना दे पाएंगे। लेकिन मैं आपको यही सजेशन दूंगा कि आप सबसे पहले सेक्शनल मॉक टेस्ट दें। सेक्शनल मॉक टेस्ट देने के फ़ायदे ये हैं कि आप जो भी पढ़ते जा रहे हो वो रिवाइज होता जाएगा, आपको ऐसा फील होगा कि आप भूल नहीं रहे हो, आपकी कोई भी चीज़ जो आपने पढ़ी थी वो वेस्ट नहीं हुई है। और उसके बाद जब आप सेक्शनल मॉक टेस्ट देने लगे, आपने कई सेक्शनल मॉक टेस्ट दिए, तो आपको अपने अंदर improve दिखाई पड़ेगा। नेक्स्ट चीज़ है कि आप वीकली या फिर मंथ में दो मॉक टेस्ट देने की कोशिश करें। मॉक टेस्ट यानी मिक्स्ड क्वेश्चन, आप मॉक टेस्ट देने की कोशिश करें। लेकिन सिर्फ मॉक टेस्ट देना ही सही नहीं है या फिर एक सही तरीका नहीं है खुद को improve, खुद के marks को improve करने का। मॉक टेस्ट देने के लिए आपको कई चीज़ें अपने ध्यान में रखनी होगी। सबसे पहले जब आप कोई मॉक टेस्ट देना देने जा रहे हैं तो कोशिश करें कि आप क्वेश्चन नंबर वन से क्वेश्चन नंबर लास्ट तक उसको एटलीस्ट देखें ज़रूर एक बार। कभी-कभी ऐसा होता है कि हम किसी क्वेश्चन को देखते हैं और उसे करने की कोशिश में लग जाते हैं, वो हमसे एक बार नहीं बनता, तो फिर हमें जिद आ जाती है कि कैसे नहीं बनोगे, तुम ही आगे बढ़ जाओगे, हमसे आगे, मैं बनाऊंगा अब तुम्हें। और
गलत। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं।
और इस चक्कर में होता है कि हम कई सवाल पीछे रह जाते हैं। तो आपकी पहली कोशिश होनी चाहिए कि बीच के सवाल छूट रहे हैं, गलत बन रहे हैं, नहीं बन रहे हैं, लेकिन एटलीस्ट आपको फर्स्ट से लास्ट क्वेश्चन तक आपको विजिट करना ही करना है।
इसके अलावे मॉक टेस्ट जब आप देते हो तो आप अपने पास एक रफ पेज रखो, एक अच्छा रफ पेज, यानी कि अगर किसी कॉपी के बीच पेज आप निकाल लो या फिर बाज़ार में जिसका कॉपी मिलती है वो आप आ, मंगा सकते हो। मॉक टेस्ट देने के बाद आप एनालाइज करो, एनालिसिस करो उस चीज़ का, ना केवल अनअटेम्प्टेड क्वेश्चंस, ना केवल इनकरेक्ट क्वेश्चंस, बल्कि उसके साथ साथ जो करेक्ट क्वेश्चंस हैं आप उसको भी एनालाइज करने की कोशिश करो। इसके फ़ायदे ये होंगे कि आप पता कर पाएंगे कि आपने कौन, आपकी कौन से स्टेप में गलती हुई है, कौन से कैलकुलेशंस ऐसे हैं जिसमें आप उतने ज़्यादा स्पीड, उतनी ज़्यादा स्पीड से नहीं कर पा रहे हैं। प्लस में इसके अलावा आप ये भी देख पाएंगे कि जिस क्वेश्चन को आपने इतने मिनट में बनाया है वो क्वेश्चन को बनाने का कोई नया तरीका या फिर कोई शॉर्ट ट्रिक है या नहीं। तो ये सारी चीज़ें करनी बहुत ज़रूरी है। मैंने देखा है लोग सिर्फ रॉन्ग क्वेश्चंस को ही कोशिश करते हैं या फिर अनअटेम्प्टेड क्वेश्चंस नहीं, आपको अटेम्प्टेड क्वेश्चंस भी देखने हैं कि क्या उसको बनाने का कोई छोटा तरीका है या नहीं। इसके अलावा आपके किसी भी क्वेश्चंस में, I am talking about all the four sections जो कि इस बार प्री और मेंस दोनों में आने वाले हैं, आप हर एक सेक्शंस के जिसमें आपको लगता है कि ये चीज़ें मुझे पता होनी चाहिए थी, मुझे पता नहीं है, उसको आप एक कॉपी में नोट करें। छोटे-छोटे तरीके से शॉर्ट ट्रिक्स बनाकर उसको कॉपी में नोट करें। इससे ये फ़ायदा होगा कि एग्ज़ाम्स के पाँच दिन पहले, छः दिन पहले अगर आप उस कॉपी को एक बार देख लेते हैं तो सारी चीज़ें जो आपके सबकॉन्शियस माइंड में थी वो सामने आ जाएगी, क्योंकि जो भी हम पढ़ते हुए सबकॉन्शियस माइंड में होती है और वो हमें हेल्प करती है। इसलिए ज़रूरी है कि सबसे पहले हम ये जानें कि हमारी गलतियाँ कहाँ हो रही है। मॉक टेस्ट में अगर ये सारी चीज़ें आप अपनाते हैं तो आपके marks बिल्कुल एक महीने में लगभग डेढ़ गुने से दो गुने बढ़ जाएंगे। जो लोग बिगनर्स हैं मैं उनकी बात कर रहा हूँ। इसके अलावा अगर आपके मॉक टेस्ट में कम आते हैं तो आप कंपैरिजन बंद करो। आप कंपेयर मत करो किसके ज़्यादा आ रहे हैं, टॉपर्स के इतने क्यों आ रहे हैं, परसेंटाइल मेरे इतने कम क्यों हैं। आप ये कंपेयर करना बंद करो। आप सबसे पहले ये कोशिश करो कि मैं हंड्रेड परसेंट दे पा रहा हूँ या नहीं, मैं क्वेश्चन के साथ तो नहीं लड़ रहा है। आप ये कोशिश करो, आप कोशिश करो कि आप सारे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करो। एक बार नहीं बनेगा, दो बार नहीं बनेगा, तीन बार नहीं बनेगा, आप हार मत मानो। ये नहीं कि आपसे नहीं बन रहा है तो आप सोच लो कि मुझसे होगा ही नहीं। ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो आपसे नहीं होगी, तो फिर हार क्या मानना। आप बस एक काम करो, आप अपना हंड्रेड परसेंट दो। आप सिर्फ कुछ बातों का ध्यान रखो। पॉइंट नंबर वन कि आपको सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। पॉइंट नंबर टू, जितने गलत हैं या जितने अनअटेम्प्टेड हैं उसको आपको फिर से बनाना है, उसमें क्या गलतियां आपने की है। अगर वो छोटी-छोटी गलतियां हैं तो उसको इग्नोर करो, लेकिन अगर बड़ी गलतियां हैं या फिर कोई स्टेप्स आपको समझ में नहीं आ रहा है तो उसको आप कॉपी में लिखने की कोशिश करो। थर्ड चीज़ अगर बात करूं मैं तो थर्ड चीज़ के बारे में है कि आपने जो क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए हैं जो आपके करेक्ट हैं आप उसको भी एनालाइज करो क्या इसको बनाने का कोई छोटा तरीका था। जैसे मैं ग्रामर की बात करता हूँ, ग्रामर में हम जनरली करते हैं कि ग्रामर में जो रॉन्ग होते हैं, जो अनअटेम्प्टेड होते हैं वो बनाते हैं, लेकिन हम उसके एनालाइ उसके एनालिसिस को नहीं करते हैं, एनालिसिस को। तो उसमें हमें ये होता है कि हम कुछ और सोचकर मान लीजिए आंसर दिया है वो सही हो गया, लेकिन उसको बनाने का तरीका गलत है या फिर बनाने का तरीका अलग है, उसको समझ, उसके अलावे जैसे आप सिनोनिम की बात करें, एंटोनिम की बात करें, हमने जो मारा तुक्के से मारा वो सही हो गया, लेकिन उसमें जो चार ऑप्शन है उसके मीनिंग को भी जानने की कोशिश कीजिए, क्योंकि वही क्वेश्चंस बाद में रिपीट होने वाले हैं। और अगर मॉक टेस्ट में आपके marks कम आ रहे हैं तो डोंट बी नर्वस। मेरे कभी भी मॉक टेस्ट में अच्छे marks नहीं आए, लेकिन लकली मेरा एग्जाम में हमेशा मॉक टेस्ट से ज़्यादा marks आया। इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न एक ये भी है कि जब आप घर पे मॉक टेस्ट मारते हो तो आप पूरी तरह से रिलीफ फील करते हो। आपको जो क्वेश्चंस नहीं आता आप नहीं करते, आप एक घंटे का मॉक 45 मिनट 50 मिनट में मारकर बंद कर देते हो। आप वो 10 मिनट एक्स्ट्रा देते भी नहीं। अगर वो आप 10 मिनट एक्स्ट्रा देते तो जो आपके सही क्वेश्चंस थे आप उसको फिर से एक बार देख पाते, जो आपको सही लग रहे थे लेकिन बाद में गलत हो गए सिली मिस्टेक्स के कारण। तो आप वहाँ पे पूरा समय देने की कोशिश करो घर पे। अगर आप पूरा घर पे समय देने लगोगे तो आपको खुद पता चल जाएगा कि समय का इस्तेमाल कैसे करना है।
अच्छा हमको सिखा रिया है। अच्छा।
और लास्ट चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, ये आपके एग्ज़ाम्स के लिए भी ज़रूरी है, मॉक टेस्ट के लिए भी ज़रूरी है कि आप सबसे पहले इजी क्वेश्चन सॉल्व करो। मान लो आप रास्ते में हो, मैंने एक ये बातें कहीं से सुनी थी, वही मैं आपको बताने जा रहा हूँ। एक रास्ते में कई पत्थर गिरे हैं, छोटे से बड़े, बहुत बड़े, और हर एक पत्थर उठाने के अगर मान लो आपको दो रुपये दिए जा रहे हो तो आप बड़े पत्थर पहले क्यों उठाओगे लिमिटेड टाइम में? आप कोशिश करो जितने छोटे पत्थर है पहले मैं उसे उठा लूँ, बड़े पत्थर बाद में देखे जाएंगे। तो आज के वीडियो में मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि मॉक टेस्ट आप दो, सेक्शनल टेस्ट दो, इससे आपका जो जिसमें आपको प्रॉब्लम होती है जिस सेक्शन में, उसे वो आपका बहुत ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। आप दूसरी बात, आप सारे क्वेश्चंस को अटैम्प्ट करो, आप चीज़ों को ध्यान में रखो, जो हार्ड क्वेश्चंस है, जो हार्ड ट्रिक्स है, जो आपको समझ में नहीं आता उसको कॉपी में नोट करो और एग्जाम से पाँच दिन पहले उसे पढ़ो। तो मैं जानना चाहूँगा कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा और आपको इससे फ़ायदा हुआ या नहीं, तो आप कमेंट सेक्शन में इसको ज़रूर बताएं। और आगे मैं कुछ दिनों में एक इंग्लिश और मैथ्स पे भी डिफरेंट वीडियो लाने वाला हूँ, उसमें मैं बातें करूँगा कि उसको कम समय में कैसे उसकी तैयारी की जाए जिससे कि अच्छे marks आ पाएँ। चलिए तब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको अच्छी वीडियो लगी तो ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब करें। Okay, bye everyone, best of luck.